मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव के लिए पहले चरण के लिए नामांकन 20 मार्च से शुरू हुआ। इसके तीसरे दिन तक 22 मार्च तक प्रदेश में नामांकन दाखिल किए गए, लेकिन अब होली के बाद मंगलवार को नामांकन दाखिल किए जाएँगे। इससे पहले भाजपा से बागी हुए राज्यसभा सदस्य अजय प्रताप सिंह ने गोंडवाना गणतंत्र पार्टी का दामन थाम लिया है और सीधी सीट से नामांकन भर दिया है। वहीं शहडोल लोकसभा सीट से कांग्रेस विधायक फुंदेलाल सिंह मार्को ने भी नामांकन जमा कर दिया। पहले चरण के नामांकन की प्रक्रिया में अब मंगलवार को नामांकन भरे जा सकेंगे। मंडला में शुक्रवार को मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बीजेपी प्रत्याशी फग्गन सिंह कुलस्ते का नामांकन जमा करवाया और इस दौरान प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष वीडी शर्मा भी उनके साथ रहे। इसके बाद यहां रैली और सभा और लोकसभा क्षेत्रों को लेकर बैठक भी हुई।